और किसी का तो चिपकली होता है, लड़की लोग का चिपकली होता है, पता है ना आपको, वो लोग चिपकली से डर जाती है। हम लोग मतलब हम लोग का डायनासोर इक्वल टू उन लोग का चिपकली। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jharkhand Maths Zone की इस यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सेक SEC PAPER 1 जो होने वाला है सेमेस्टर 1 के लिए। आज हम लोग चैप्टर नंबर 2 पढ़ने वाले हैं, यूनिट नंबर 2 स्टार्ट करेंगे सेट। इससे पहले मैंने एक वीडियो करा चुका हूँ, ठीक है, तो आप देख लीजिएगा। इससे वीडियो, इससे पहले शायद 2 वीडियो अपलोड हो चुका है, तो आप देख लेंगे। आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं सेट। और आपको बता दें ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, ये टॉपिक आपका, ये चैप्टर। देखिए ये बेसिकली क्लास 11 मैथ्स का चैप्टर है, ठीक है। तो आप में से जो साइंस के स्टूडेंट होंगे उन्होंने तो पढ़ा होगा ये चैप्टर, लेकिन जो आर्ट वाले होंगे, आर्ट वाले या कॉमर्स वाले, उनके लिए चैप्टर नया होगा। तो आज आपको बहुत यूनिक तरीके से ये चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा बस। देखिए जब भी ये वर्ड हम लोगों के सामने आता है सेट, तो सेट का मतलब क्या होता है? देखिए जैसे कि ये एक सेट है हार का, एक पूरा हार का सेट है, इसको आप लोग सेट बोलते हैं ना। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये हार है, उसके सामने क्या है, ये झुमका इसको बोलते हैं ना, कान में लगाने के लिए, ये गला है पहनने के लिए, है ना, पूरा सेट है, मतलब एक पूरा सेट का कलेक्शन है, गला में पहनने के लिए, ये सब, अ, कान में लगाने के लिए है। जैसे ये क्लास 11th, ये लड़की लोग ज़रा समझ में आएगा, हो सकता है लड़का लोग के दिमाग से ऊपर चल गया होगा, लड़का लोग के लिए समझिए आप लोग, ठीक है। तो ये क्लास 10th की पूरी, पूरी बुक की पूरी सेट है, है ना, पूरा बुक का पूरा सेट है, ये पूरा सेट है पूरा बुक का, है ना। ये इकोनॉमिक्स है, ये शायद आपका आई थिंक ये हिंदी हो गया, ये साइंस हो गया, ये मैथमेटिक्स हो गया, ये इंग्लिश है। तो इस तरीके से मतलब ये शायद कृतिका 2 है। तो ये आपकी पूरा जो है वो क्लास 10th का मैथमेटिक्स का पूरा सेट है, सब मैथमेटिक्स पूरा, पूरा बुक का आपका सेट है, ये पूरा बुक का सेट है, है ना। इसे और समझिए, ये पूरा बुक का आपका क्या है, कलेक्शन है। सारे जो आपके सारे बुक, जितने ही बुक आपके क्लास इलेवन टेंथ में लगेगा वो सारा बुक आपका इसमें ये पूरा बुक का पूरा कलेक्शन यहाँ पर दिखा हुआ है। यहाँ पर जो आपके पहनने के लिए जो चीज़ें होती है, हार हो गया या फिर जो कान में लगाने के लिए एक पूरा कलेक्शन है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए जैसे ये ये आप क्रिकेट क्रिकेट खेलते हैं तो ये पूरा सेट है पूरा क्रिकेट खेलने के लिए। जैसे ये आपका बैट हो गया, ये आपका वेग हो गया, ये आपको लगाने के लिए, ऐसा पहनने के लिए क्या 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 होता है, ये बॉल हो गया, पूरा सेट है ना। तो एक तरीके से क्या होता है कि सेट का मतलब होता है कि चीज़ों का कलेक्शन, है ना, चीज़ों का क्या हो गया, कलेक्शन। जैसे कोई भी चीज़, जैसे कि कोई भी चीज़ है उसको आप एक जगह इकट्ठा कर दिए, कलेक्ट कलेक्ट कर दिए तो वो क्या बन गया, एक सेट बन गया, है ना। तो मैथमेटिक्स में भी सेट का मतलब कुछ ऐसे ही होता है, मैथमेटिक्स में भी कुछ सेट का मतलब कुछ ऐसे ही होता है। क्या होता है सेट का मतलब? Definition of set, a well defined collection of object is called set. चीज़ों कलेक्शन मतलब ऑब्जेक्ट का कलेक्शन, क्या लिखा हुआ है, a well defined, a well defined collection of object is called set. Object का मतलब होता है वस्तुएं, तो वस्तुएं का, वस्तुएं या फिर एलिमेंट्स के जो कलेक्शन होता है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सेट बोलेंगे, है ना। जैसे यहाँ पर जो कलेक्शन है तो ये क्या एक सेट है, है ना। लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ गौर करेंगे, क्या लिखा है यहाँ पर, कैसा collection, a well defined collection, a well defined collection of object. कैसा कलेक्शन, वेल डिफाइंड। ये वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है ये समझना है आपको, है ना। ऐसा नहीं कि सब कलेक्शन सेट हो गए हैं, कलेक्शन तो है, चीज़ों के कलेक्शन को हम लोग सेट बोलते हैं, लेकिन कैसा कलेक्शन होना चाहिए, वेल डिफाइंड। और well defined collection of object is called set, है ना, वेल डिफाइंड कलेक्शन। अब वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है, देखिए वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है, वेल डिफाइंड का मतलब हिंदी में होता है अच्छी तरीके से परिभाषित, है ना, अच्छी तरीके से परिभाषित होना चाहिए। जैसे आपको हम पूछेंगे, इससे पूछेंगे आपको मंथ का नाम बताइए, है ना, मंथ नेम, तो क्या होता है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये टोटल आपके बारह मंथ्स होते हैं, है ना। ये वेल डिफाइंड है। वेल डिफाइंड मतलब क्या, अगर आपसे हम पूछेंगे तो आप भी यही बताएंगे, हम भी आपको यही बता रहे हैं कि ये बारह मंथ होते हैं, आपके पापा भी यही बताएंगे, आपके दोस्त भी यही बताएंगे, बारह मंथ के नाम यही होते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि आपने से कुछ लेके आ गए हैं, है ना, ऐसा नहीं है ना। ऐसा थोड़ी कि आपको हम तेरह बता देंगे, आपके पापा बता देंगे चौदह, मम्मी पंद्रह बताएगी, ऐसा थोड़ी है। तो वेल डिफाइंड का मतलब होता है कि जो सबके लिए सेम हो, है ना, जो पूरा फिक्स तरीके से डिफाइंड हो, जैसे जैसे मंथ के नेम, तो मंथ के नेम अब सबके लिए यही होता है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, समझे ना, ये बारह मंथ के नेम ऐसे ही होते हैं जो सबके लिए होते हैं, सिर्फ मेरे अकेले नहीं, आपके लिए भी यही है, आपके दोस्त के लिए भी यही है, समझे। तो वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है समझ गए आप, समझिए आप वेल डिफाइंड कौन नहीं होता समझ। जैसे हम बात करेंगे हम लोग बेस्ट एक्ट्रेस इन बॉलीवुड, है ना, बेस्ट, देखिए जैसे ये रहा, है ना, ये मैंने यहाँ पर कुछ फोटो लगाया हुआ, जैसे ये अरे। जैसे ये यह है दीपिका पादुकोण, ये दीपिका पादुकोण है, ये आपकी करिश्मा कपूर, ये दिव्या भारती हो गई, ये आलिया भट्ट, ये रश्मिका मंदाना, है ना। तो ये सारे क्या है, बॉलीवुड की एक्ट्रेस है। लेकिन इनमें से बेस्ट कौन है? अगर मेरे अकॉर्डिंग बात करें तो इनमें से बेस्ट कौन है? हो सकता है मेरे अकॉर्डिंग ये बेस्ट हो, आपके अकॉर्डिंग हो सकता है कि ये बेस्ट हो, किसी को ये लगती होगी, है ना। तो यहाँ पर इसमें से अगर हम आपसे बोलते हैं सबसे सुंदर कौन है, सबसे ज़्यादा सुंदर कौन है, ब्यूटीफुल कौन है सबसे ज़्यादा, तो ब्यूटीफुल का परिभाषा आपके लिए क्या है, मेरे लिए क्या है, ये फिक्स थोड़ी है। हो सकता है मेरे लिए ये ब्यूटीफुल हो, आपके लिए हो सकती है ये हो, किसी के लिए ये हो सकती है, वैसे मुश्किल है लेकिन हो सकती है, ठीक है। तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर चीज़ें वेल डिफाइंड नहीं है, चीज़ें वेल डिफाइंड नहीं है यहाँ पर। जैसे समझिए ना, मैं हो सकता है मेरे लिए आप ये एक्ट्रेस बेस्ट हो, आपके लिए हो सकती है कि ये क्या बोलते हैं आलिया भट्ट बेस्ट हो, ऐसे नहीं हो सकती है ना, लेकिन हो सकता है किसी किसी का होता है। तो ये हो गई, तो समझ में आ गया आपको वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है, ठीक। चलिए अब देखिए, अब देखिए, अब आपको कुछ चीज़ समझनी है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर एक कोई एक सेट है, एक कोई सेट है ए, उसके अंदर के जो मेंबर्स होते हैं, जैसे आपका फैमिली ले लेते हैं तो आपका फैमिली में हो सकता है कि आपके पाँच मेंबर होंगे। तो जैसे ये एक सेट है ए, और इसके अंदर मान लेते हैं कि A B C D E F G इतने एलिमेंट्स हो। तो ये जो अंदर में होते हैं इनको बोलते हैं एलिमेंट्स, एलिमेंट या ऑब्जेक्ट, ठीक है। और इसको हमेशा ये जो ब्रैकेट लगा इसको बोलते हैं करली ब्रैकेट, है ना। ऐसा ब्रैकेट लगा जाता है, ऐसे करके, ऐसा, तो ये होता है करली ब्रैकेट, है ना। और ये जो होता है इसको बोलेंगे हम लोग सेट। तो ये एक सेट है, ए नाम का ये कोई एक सेट है, उसके अंदर A B A B C D E F G क्या है, एलिमेंट्स है। और हमेशा याद रखिएगा, नोटेशन याद रखिएगा, हमेशा जो सेट के जो नाम होंगे उसको हम लोग हमेशा कैपिटल लेटर में देंगे, हमेशा कैपिटल लेटर में लिखेंगे। और जो एलिमेंट होंगे सेट के अंदर उसको हमेशा स्मॉल लेटर से दिखाया जाता है और इसको हमेशा एक क्या बोलते हैं करली ब्रैकेट में क्लोज किया जाता है, है ना। समझ में आ गया। जो सेट होते हैं उसको हम लोग कैपिटल लेटर से दिखाते हैं, ए बी सी डी जो भी दिखाएंगे, ए बी सी डी, ठीक है, एक्स वाई जेड, लेकिन लेटर होना चाहिए आपका कैपिटल। और उसके अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं ना उसको हमेशा स्मॉल लेटर में दिखाया जाता है और उसको एक करली ब्रैकेट के अंदर में क्लोज किया जाता है, इसको बोलते हैं करली ब्रैकेट, है ना। समझिए, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, समझिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ set are usually denoted by capital letter A B C D X Y Z, है ना। तो कैपिटल लेटर से हमेशा क्या करते हैं, सेट को डिनोट करते हैं। The element of a set are represented by a small letters, हमेशा स्मॉल लेटर से जो एलिमेंट्स होते हैं, एलिमेंट या फिर ऑब्जेक्ट, है ना, एलिमेंट बोले या फिर ऑब्जेक्ट बोले। ऑब्जेक्ट क्या होता है, जो सेट के अंदर होता है, उसको मेंबर होता है। मान लेते हैं कि ये सेट है एक और इसके अंदर में कुछ एलिमेंट्स हैं, इसमें मैंने बताया आपको A B C D E F, है ना। तो सेट को लिखने का तरीका क्या है कि हमेशा इसको क्या करेंगे आप, कैपिटल लेटर में लिखेंगे, इसके अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं उसको हमेशा क्या करेंगे, स्मॉल लेटर में लिखेंगे। और ये जो होता है आपका, इसको बोलते हैं करली ब्रैकेट में हमेशा क्लोज करेंगे, है ना। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आप समझिए, ये लाइन, ये लाइन समझाते हैं आपको हम, ये लाइन समझाएंगे जैसे समझते हैं। जैसे आप अपने घर के मेंबर हैं, जैसे हम यहाँ पर एक सेट बनाते हैं, एक हम यहाँ पर क्या बनाते हैं, सेट बनाते हैं। एक सेट बनाते हैं हम लोग फैमिली, एफ फॉर फैमिली। और यहाँ पर आपके जो है वो क्या है, मान लेते हैं कि आपके पापा हैं, आपकी माँ है, आपके आ, भैया है, ठीक है, और मान लेते हैं दादी है इस फैमिली में, लेकिन जो इस फैमिली में जो दादाजी है ना वो हो सकता है कि एब्सेंट है, मतलब नहीं है, समझ सकते हैं ना। तो अगर हम लोग बात करेंगे कि एफ में कौन कौन मेंबर हैं, तो क्या है, पापा है, मम्मी है, भैया है और दादी है आपके, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कोई पूछेगा आपसे क्या इस फैमिली से, क्या इस फैमिली में, क्या इस फैमिली में जो है वो पापा बिलोंग करते हैं, तो हाँ इस फैमिली में पापा हैं, बिलोंग करते हैं। क्या मम्मी बिलोंग करती है? मम्मी बिलोंग करती है। भैया बिलोंग करते हैं? बिलोंग करते हैं। दादी बिलोंग करती है? करती है। लेकिन यहाँ पर कोई पूछेगा क्या दादाजी यहाँ पर बिलोंग करते हैं? दादाजी, तो दादाजी इस सेट में नहीं है, इस फैमिली में क्या है, एब्सेंट है, समझे ना। तो एक ग्रीक सिंबल होता है, क्या बोलते हैं उसको, बिलोंग्स टू का, ऐसे ऐसे लिखेंगे इसको, ऐसे ई, ऐसे ई लिखेंगे, ई जैसा, इसको बोलेंगे बिलोंग्स टू, है ना। जैसे यहाँ पर इस फैमिली में क्या होते हैं, पापा बिलोंग कर रहे हैं, तो पापा जो है वो कहाँ बिलोंग कर रहे हैं, आपके फैमिली एफ में क्या रहे, बिलोंग कर रहे हैं। माँ आपकी बिलोंग कर रही है, मम्मी, तो मम्मी कहाँ बिलोंग कर रही है, फैमिली एफ में बिलोंग कर रही है, है ना। उस तरीके से भैया भी कर रहे हैं। लेकिन क्या दादी, दादी भी कर रही है। आप पूछेंगे दादाजी, क्या आपके दादाजी इस फैमिली में, दादाजी क्या इस सेट में बिलोंग कर रहे हैं, फैमिली नाम का जो सेट है उसे बिलोंग कर रहे हैं, तो नहीं, तो इसको ऐसे लिख के काट देंगे, है ना, ऐसे ई लिख के काट देंगे, does not belong to family में, तो नहीं है। तो समझ में आ गया आपको। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इफ, इफ अ, देखिए, if A is a element of a set A, we say that A belongs to A, है ना। अगर मान लेते हैं कि ए कोई एक एलिमेंट है सेट ए का, तो we say that A belongs to A. The Greek symbol, the Greek symbol epsilon, ठीक है, is use to denoted the belongs, ठीक है, इस बिलोंग्स टू इसको ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे करके देखिए, ये बिलोंग्स टू ए, समझिए। यहाँ पर जैसे मान लेते हैं हम लोग, यहाँ पर एक सेट बनाया था मैंने ए करके, यहाँ पर A B C D E F था। तो यहाँ पर देखिए क्या, क्या ये सेट ए का जो ए एलिमेंट हो मेंबर है, तो हाँ है, तो लिख सकते हैं हम लोग कि ए कहाँ बिलोंग कर रहा है, सेट ए में बिलोंग कर रहा है। क्या बी बिलोंग कर रहा है सेट ए में? हाँ बिलोंग कर रहा है। क्या सी इस सेट में बिलोंग कर रहा है? हाँ बिलोंग कर रहा है।
क्या डी इस सेट में बिलोंग कर रहा है? तो हाँ, इस सेट में जो ये सेट ए है उसमें आपका डी बिलोंग कर रहा है। क्या यहाँ पर ई बिलोंग कर रहा है? तो हाँ, बिलोंग कर रहा है। एफ बिलोंग कर रहा है? हाँ, एफ बिलोंग कर रहा है। लेकिन कोई पूछेगा कि क्या इस सेट में जी बिलोंग कर रहा है? क्या जी, जी सेट का एलिमेंट है? देखिए जी यहाँ पर है क्या? नहीं है, तो इसको इसे काट देंगे, डज नॉट बिलोंग, इसको बोलेंगे बिलोंग्स टू, है ना, इसको काट देंगे तो बोलेंगे डज नॉट बिलोंग्स टू, ठीक है। समझिए, समझ में आ गया अभी तक? जितनी चीज समझे समझ में आ गया ना अच्छे से? चलिए,
हो गया।
नहीं सर, अब देखिए सम स्टैंडर्ड नोटेशन, देखिए सम स्टैंडर्ड नोटेशन, देखिए जैसे मैंने आपको इससे पहले नंबर सिस्टम वाला वीडियो देख आपको दिए थे हम, वो वीडियो अगर आपने देखा है तो ये आपको समझने में जो थोड़ा आसानी होगी। जैसे क्या है, एन कोई एक सेट है, set of all natural number, इसको एन से दिखाते हैं। जेड जो होता है, Z set of all integers, integers का सेट होता है। अब इंटीजर्स क्या होता है, नेचुरल नंबर क्या होते हैं, ये आपको हमारे पहले वाले जो वीडियो है नंबर सिस्टम की वो आपको देखनी पड़ेगी इसके लिए, है ना। क्यू जो होता है, Q is the set of rational number, है ना। R is the set of real number. Z plus, Z plus is the set of positive integers. Q is the set of positive rational number, है ना। क्यू पॉजिटिव होगा यहाँ पर, क्यू सॉरी यहाँ पर क्यू पॉजिटिव। आर पॉजिटिव क्या होता है, the set of positive real number, है ना। तो ये कुछ स्टैंडर्ड नोटेशन है। अब कहीं पर आपको जैसे यहाँ पर सेट एन दिखाई मिल जाए तो यहाँ पर बताएंगे कि ये नेचुरल नंबर का सेट है, आप समझिए कि नेचुरल नंबर का सेट है। और नेचुरल नंबर क्या होते हैं, क्या होता है नेचुरल नंबर जो वन से शुरू होता है, वन टू थ्री, जो काउंटिंग के नंबर होते हैं उसी को बोला क्या बोलते हैं, नेचुरल नंबर उसी को बोला जाता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, समझिए यहाँ तक क्लियर है ना। रियल नंबर के सेट्स क्या होता है, ठीक है। अब देखिए रोस्टर और टेबुलर फॉर्म। अब समझिए सेट को रिप्रेजेंट करने का, सेट को रिप्रेजेंट करने का क्या होता है, दो मेथड होते हैं। एक होता है रोस्टर और टेबुलर फॉर्म, एक होता है सेट बिल्ड, सेट बिल्डर फॉर्म, है ना। क्या होता है, एक होता है रोस्टर फॉर्म या टेबुलर फॉर्म बोलते हैं उसी को, एक होता है सेट बिल्डर फॉर्म। तो रोस्टर फॉर्म या टेबुलर फॉर्म क्या है वो समझिए। जैसे यहाँ पर, जैसे यहाँ पर मैंने आपको जो समझाया, जैसे यहाँ पर एक सेट लिखे हैं ये, जिसके अंदर एलिमेंट्स है मेरे एक दो तीन पाँच सात नौ, है ना। तो इस तरीके से जो लिखने का तरीका है, एलिमेंट्स को लिख लिख के कोमा दे देंगे, ठीक है। इसी को क्या बोलेंगे हम लोग, इसी को बोलेंगे हम लोग रोस्टर्ड फॉर्म या फिर टेबुलर फॉर्म, है ना, रोस्टर फॉर्म या फिर टेबुलर फॉर्म, ठीक है। जो सेट को लिखे, मतलब ऐसे करके सिंपली ए लिख दिए, ये कोई सेट है, इसके अंदर मान लेते कि एलिमेंट्स है A B C D E F, इस तरीके से। तो ये जो लिखने का तरीका होता है इसको बोलते हैं हम लोग रोस्टेड या फिर टेबुलर फॉर्म, है ना, इस तरीके से लिखने का। एक और लिखने का तरीका होता है, इसको बोलते हैं set building, set builder method, है ना, सेट बिल्डर फॉर्म, है ना। वो क्या होता है, वो इस तरीके से उसकी जो प्रॉपर्टी होती है ना, उस प्रॉपर्टी को लिखा जाता है। जैसे यहाँ पर in this, in this the common property of the element is specified, है ना। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर एक कोई एक, यहाँ पर एक लिखे हुए हैं, एक गौर से देखने पे क्या लगता है कि ये मेरा ये क्या है, ये, ये मेरे ऑड नंबर, ऑड नंबर जानते हैं आप, विषम संख्या, ये विषम संख्या का सेट लग रहा होगा। एक विषम संख्या है, तीन विषम संख्या है, पांच विषम संख्या है, सात विषम संख्या है, नौ भी क्या मेरे विषम संख्या है, ठीक है। तो ये एक विषम संख्या का सेट लग रहा होगा, ऑड नंबर का सेट लग रहा होगा। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं कि सेट ए को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि ए बराबर, इसको ऐसे पढ़ेंगे एक्स सच दैट एक्स, ऐसे है ना, इसको ऐसे पढ़ थे एक्स सच दैट एक्स, इसको पढ़ेंगे such that, such that x such that x, x is odd, odd natural number less than, less than कितना, टेन, यहाँ पर लिखा होगा शायद, ये कट गया होगा, तो लेस देन टेन। तो x such that x, x is odd num-, odd natural number less than कितना, टेन। तो टेन से एक्स क्या मेरा, एक्स क्या है, एक्स क्या है, एक्स मेरा क्या है कि टेन से छोटा जो है वो क्या मेरे ऑड नेचुरल नंबर है, टेन से छोटे ऑड नेचुरल नंबर, जैसे कि एक दो सॉरी एक तीन पाँच सात नौ, ठीक है, ये टेन से आगे नहीं गया। ग्यारह भी तो होता है ना odd natural, sorry odd natural number, लेकिन क्या ये ग्यारह, ग्यारह लेस मतलब ग्यारह से दस से छोटा तो नहीं है, तो दस से छोटे सभी जो है वो क्या, सभी जो विषम संख्या है, विषम संख्या है उसी का सेट है ये, है ना। सो लिख सकते हैं x such that x, x is odd, odd natural natural number less than ten, ten से छोटी सभी विषम प्राकृतिक संख्याओं का ये एक सेट है, ठीक है। तो ये जो लिखने का तरीका होता है इसको बोलेंगे हम लोग सेट बिल्डर मेथड, है ना, सेट बिल्डर मेथड। और रोस्टर फॉर्म या फिर टेबुलर फॉर्म क्या होता है, सिंपल ही आप सारे एलिमेंट्स को एक के एक, एक के एक बाद कोमा दे देके लिख दीजिए, वो क्या हो गया आपका, क्या हो गया वो, उसको बोलते हैं रोस्टर फॉर्म या फिर टेबुलर फॉर्म, है ना। समझिए एक बार आपको अच्छे समझाते ये हम। देखिए मान लेते हैं कि मैंने यहाँ पर कोई एक सेट लिख रहा हूँ, ये कोई एक सेट है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये मैंने एक सेट लिखा। इसको आप और क्या लिख सकते हैं, ये जो मैंने लिखा है इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, इसको बोला जाता है आपका टेबुलर फॉर्म, ठीक है, या फिर रोस्टर फॉर्म। ये जो मैंने लिखा है इसको बोलते हैं टेबुलर फॉर्म या फिर रोस्टर फॉर्म। इसी को अगर हम बोले ये set building form, set builder form में लिख के दिखाइए तो ये को हम लोग क्या लिख सकते हैं, और अगर आप देखेंगे तो ये क्या है, ये एक नेचुरल नंबर के सेट है, एक दो तीन चार पाँच, ये क्या है, नेचुरल नंबर का सेट है, है ना। तो इसको लिख सकते हैं आप लोग क्या, x such that x, x such that x, x is natural, natural number, number सारे देखिए यहाँ पर x such that x, x is natural number, तो x तो नेचुरल नंबर है लेकिन कितने हैं, पाँच तक ही है, तो लिखना पड़ेगा लेस देन, लेस देन सिक्स। जो छः से, जो छः से छोटे हैं ना, छः से सारे नेचुरल नंबर का सेट को ही हम लोग क्या बोले, सेट ही सेट है ये, ठीक है। तो ये जो लिखने का तरीका होता है इसको बोलते हैं सेट बिल्डर फॉर्म, और ये जो है इसको बोलेंगे हम लोग रोस्टर, सॉरी रोस्टर फॉर्म या फिर टेबुलर फॉर्म, ठीक है। तो पहला बात तो आपको अभी तक हम क्या पढ़ाए हैं, अभी तक आपको हम पढ़ाए क्या कि सेट क्या होता है। तो सेट क्या होता है, तो सेट क्या होता है, चीज़ों के कलेक्शन।
चीज़ों के कलेक्शन को ही हम लोग क्या बोलेंगे, सेट बोलेंगे। लेकिन कैसा कलेक्शन होना चाहिए, वेल डिफाइंड कलेक्शन होना चाहिए। वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है कि अच्छे तरीके से परिभाषित। जैसे कि यहाँ पर बोलेंगे आपको मंथ का नाम, तो मंथ के नाम क्या होते हैं, ये बारह फिक्स होते हैं। आपसे पूछेंगे तो आप यही बताएंगे, आपसे फ्रेंड से पूछेंगे तो आप यही, आपके फ्रेंड भी यही बताएंगे। सारे क्या करेंगे आपके जो मंथ के नाम है वो यही बताएंगे। लेकिन वही अगर आपसे हम पूछेंगे बेस्ट एक्ट्रेस इन बॉलीवुड, तो आपके लिए हो सकती कि ये हो, मेरे लिए तो ये है, ठीक है। भारती जी क्या है, मतलब बात ही कुछ अलग है, नेचुरल ब्यूटी, ठीक है। तो अभी तक मैंने आपको जो पढ़ाया वो क्या पढ़ाया कि सेट क्या होता है। तो सेट क्या होता है, सेट क्या होता है, चीज़ों के वेल डिफाइंड कलेक्शन को हम लोग सेट बोलते हैं। वेल डिफाइंड का मतलब समझा दिया आपको क्या होता है, जो सबके लिए एक होता है, सबके लिए समान होता है, उसी को उसी को चीज़ को हम लोग बोलते हैं वेल डिफाइंड, है ना। सेट क्या होता है, जो सेट को लिखा जाता है वो कैपिटल लेटर से लिखा जाता है, उसके अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं, है ना, जो उसके अंदर जो चीज़ें होती है उसको क्या बोलेंगे हम लोग, उसको एलिमेंट या ऑब्जेक्ट बोला जाता है। और उसको लिखने का क्या होता है, उसको स्मॉल लेटर से हम लोग डिनोट करते हैं यूजुअली। और अगर कोई मान लेते कोई एक ए है, कोई एक ए एलिमेंट है, कोई एक ए एलिमेंट है, और अगर वो, अगर वो सेट ए का मेंबर है, है ना, सेट ए अगर वो सेट ए का मेंबर है तो वो उसको लिखेंगे ए बिलोंग्स टू ए, है ना, ये लिखने का तरीका होता है। फिर मैंने बताया आपको सम स्टैंडर्ड नोटेशन, तो नेचुरल नंबर के सेट को हम लोग एन से डिनोट करते हैं, इंटीजर्स के सेट को हम लोग क्या करते हैं, जेड से डिनोट करते हैं, इस तरीके से। तो रोस्टर फॉर्म समझा दिया आपको, और आपको क्या समझा दिए हम लोग यहाँ से सेट बिल्डर मेथड फॉर्म, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये फॉर्म लिखा होगा, यहाँ पर मेथड लिखा गया गलती से। चलिए अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चंस, है ना, क्वेश्चन आंसर करते हैं और आप खुद करेंगे क्वेश्चन आंसर। चलिए पर इंटरेस्टिंग वे में क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है which of the following are set, justify your answer, है ना। क्या बोल रहा है, which of the following are set, तो इनमें से निम्नलिखित में से कौन सेट है और जस्टिफाई योर आंसर, आपके आंसर को जस्टिफाई भी करना है। चलिए देखते हैं भैया, collection of all, all the month of year beginning with letter J, है ना। आप खुद बताइए, कल, the collection of all the, the collection of all the month of a year beginning with the letter J, तो जे से शुरू होने वाले जो मंथ में जो न-, जो मंथ के जो नाम होते हैं साल में, वो सेट है कि नहीं। तो देखिए समझिए, सेट समझने, सेट है कि नहीं इस चीज़ का डिफाइन कौन करते हैं कि वो वेल डिफाइंड कलेक्शन है कि नहीं। तो वेल डिफाइंड कलेक्शन है कि नहीं ये, तो बोला गया है कि जो स-, वो सारे मंथ आपको लिखने हैं जो जे से शुरू होता है। तो ऐसे कितने मंथ हैं, कितने मंथ है? जनवरी, जून, जुलाई, ये आपके तीन ही होते हैं। आपके अकॉर्डिंग भी ये तीन है, मेरे अकॉर्डिंग भी ये तीन है, आपके फ्रेंड के अकॉर्डिंग भी तीन ही है, ये तीन ही होते हैं। बारह में से ये तीन ही होते हैं जिसका नाम जो है वो तीन जे से शुरू होता है, जनवरी, जून और जुलाई। तो ये एक सेट है कि नहीं है? तो हाँ, एक यह एक सेट है, है ना। अब देखिए, the collection of the collection of ten most talented writer of India. मतलब बताइए क्या बोल रहा था? Collection of ten most talented writer of India. Bharat के सबसे बोल रहा है कि जो टैलेंटेड राइटर्स हैं, ठीक है, उनका सेट बनाने बोल रहा, तो क्या वो एक वेल डिफाइंड कलेक्शन है? हो सकता है कि हमको मुंशी प्रेमचंद्र जी अच्छे लगते होंगे, आपको कोई और लगते होंगे, है ना। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है ये चीज़। अब किसके अकॉर्डिंग कौन टैलेंटेड है वो थोड़ी वेल डिफाइंड कलेक्शन है, तो ये मेरा एक सेट नहीं है, ठीक है। A team of eleven best cricket batsman of the of the world, है ना। क्या बोल रहा है? A team of eleven best cricketer cricket batsman of the world. तो वर्ल्ड के जो है, जो जो ग्यारह, वर्ल्ड के ग्यारह सबसे टैलेंट, जो सबसे बेस्ट बोल रहे हैं बैट्समैन, तो ये आपके अकॉर्डिंग अलग हो सकता है, मेरे अकॉर्डिंग अलग हो सकता है। तो कुल मिला के ये भी मेरा क्या एक सेट नहीं है। आप ये बताइएगा, the collection of all boys in your class, ये सेट है कि नहीं, है ना। बहुत से बच्चे इसको बोलेंगे सेट नहीं है, मगर ये सेट है। क्या बोल रहा है? The collection of all boys in your class, आपके, आपके क्लास में कितने बच्चे हैं, कितने लड़के हैं, तो वो तो वेल डिफाइन है ना, वो तो वेल डिफाइन है। आप अपने रजिस्टर्स देख के बोल सकते हैं कि इतने ही बच्चे हैं मेरे क्लास में, तो वो तो वेल डिफाइन है। तो ये कुल मिला के मेरा एक सेट है। भाई आपके ही क्लास के पूछा है ना कि आपके क्लास में कितने लड़के हैं, तो वो तो वेल डिफाइन है, तो ये वेल डिफाइन है, ये मतलब ये मेरा ये सेट हो गया। The collection of all natural number less than hundred, the collection of all natural number less than hundred, क्या क्या होंगे बताइए। नेचुरल नंबर का एक सेट बनाना है, collection of all natural number less than hundred, तो ये एक कलेक्ट वेल डिफाइन है कि नहीं? एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, कहाँ तक जाएगा? 99 तक जाएगा। क्योंकि लेस देन कितना बोला है? 10। लेस देन मतलब होता है लेस देन 100 बोला है, लेस देन 100 मतलब 100 से छोटा लेना है। तो क्या एक सेट है कि नहीं है बताइए।
जल्दी बताइए सेट है कि नहीं, है ना? ये सेट है क्योंकि ये वेल डिफाइंड कलेक्शन है, इसमें ये 99 ही नंबर आएंगे, है ना। 1 2 3 4 5 6 7 8 उससे कहाँ तक आएगा मेरा, 99 नंबर तक आएगा। चलिए, तो ये मेरा क्लू मिला कि मेरा एक सेट हो गया। A collection of novel written by, written by Munshi Premchand, तो ये भी एक मेरा क्या भी एक सेट है भाई। मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा जितने नोवेल लिखे गए हैं वो तो फिक्स है ना, तो वो भी क्या है मेरा, वो भी एक वेल डिफाइंड कलेक्शन है। The collection of, collection of all even integers, all even integers का कलेक्शन, ये एक मेरा सेट है कि नहीं, आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है, ये आपके लिए है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The collection of, the collection of question in this chapter, इस चैप्टर में जितने क्वेश्चन उसका कलेक्शन सेट है कि नहीं है, तो ये भी वेल डिफाइन है भाई। इस चैप्टर में जितने क्वेश्चन हैं वो तो उतने ही हैं जितने हैं, समझे ना। A collection of most dangerous animal of the world, हाँ ना, बताइए ये क्या है, ये आपका बताइए ये सेट है कि नहीं, ये आपके लिए है, ठीक है। The collection of most dangerous animal of the world, हो सकता है किसी के लिए मोस्ट डेंजरस एलिमेंट, सॉरी, क्या बोल रहे हैं, हाँ, एनिमल्स वर्ल्ड का लायन हो, है ना, किसी का टाइगर हो सकता है, किसी का डायनासोर हो सकता है, ठीक है, और किसी का तो चिपकली होता है, लड़की लोग का चिपकली होता है, पता है ना आपको, वो लोग चिपकली से डर जाती है। हम लोग मतलब हम लोग का डायनासोर इक्वल टू उन लोग का चिपकली, गजब है, है ना। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है भाई, किसी के लिए क्या डेंजर एनिमल्स है वो कैसे बोल सकते हैं ना। बताया ना आपको कि हम लोग के लिए जितना डेंजर, क्या बोलते हैं उसको, डायनासोर है, उस उतना डेंजर लड़कियों के लिए क्या पता है, चिपकली, वो लोग छिपकली को देख के तो डर जाती है। तो ये तो मेरा सेट ना है, ये सेट नहीं है। सबसे इजी क्वेश्चन था ये वैसे। चलिए आप बताइए, लेट, लेट ए बराबर यहाँ पर एक सेट दिया हुआ है 1 2 3 4 5 6, इसमें टोटल 6 एलिमेंट है, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बताना है कि ये सिंबल और ये सिंबल, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है बिलोंग्स टू, इसका मतलब होता है डज नॉट बिलोंग्स टू, है ना। तो इन दो सिंबल्स का बिलोंग करके इसको फिल करना है। तो देखिए यहाँ पर फाइव, फाइव इस सेट में है क्या, फाइव इस सेट में है क्या, तो फाइव इस सेट में बिलोंग कर रहा है, फाइव सेट ए पे बिलोंग कर रहा है, हाँ कर रहा है।
एट इस सेट में आपको दिख रहा है क्या? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः ही तक है, तो आठ इस सेट पे क्या कर रहा है, मेरा बिलोंग नहीं कर रहा। ठीक है, अब देखिए जीरो, जीरो इस सेट पे दिख रहा है क्या आपको? नहीं, तो जीरो भी इस सेट में मेरा बिलोंग नहीं कर रहा है, डज नॉट बिलोंग्स टू, ऐसे लिखते हैं इसको। ऐसे ई लिख करके ऐसे काटने इसको बोलेंगे डज नॉट बिलोंग टू, ऐसे बोलेंगे इसको बोलेंगे बिलोंग्स टू। ठीक है, तो चार इस पे है कि नहीं, तो चार है बिलोंग्स टू। बाकी ये दो आपके लिए होमवर्क है, दो है कि नहीं और दस है कि नहीं। ठीक है, ये दोनों कर लेंगे आप, बहुत ईजी क्वेश्चन है, कर पाएंगे उम्मीद है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, आज के लिए इतना ही रहना चाहते हैं हम लोग, फिर मुलाकात होगी आपके साथ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही, हम लोग इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। अच्छा, कुछ क्वेश्चन कर लें क्या? ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रहना चाहते हैं हम लोग, बहुत ज़्यादा गर्मी है, फिर मुलाकात होगी आपके साथ एक नए टॉपिक के साथ। इसको हम लोग पूरे कंप्लीट करेंगे, पूरे सेट को। तब तक के लिए bye bye and take care.